दिल्ली के मुखी मंत्री अर्विन केट्रिवाल को आज राउज एविन्यू कोट ने जमानत दे दी है दरसल शराब घोटाले मामले में अर्विन केट्रिवाल को लगतार E.D. द्वारा समंस दिये गए लेकिन उन्होंने नजर अंदास किया समंस को और कोट में पेश नहीं हुए इसी मामले में आज अर्विन केट्रिवाल को बड़ी राहत मिली है E.D. अभी तक 8 समंस केट्रिवाल को दे जुकी थी जिस पर वो पेश नहीं हुए E.D. ने शिकायत दर्च करवाई थी दो शिकायते थी अब अर्विन केट्रिवाल को जमानत मिल गई है और 15,000 रुपे के निजी मुचलके पर उनको कोट ने जमानत दी है तो जो अर्विन केट्रिवाल पर गिरफतारी की तलवार लटक रही थी कहा जा सकता है कि अब उन्हें थोड़े समय के लिए रहत मिल गई है क्योंकि मामले की अगली सुनवाई एक अपरेल को होनी है आप ये समझे कि आज सुभावी तसमीर साफ नहीं थी अर्विन केट्रिवाल क्या कोर्ट में पेश होंगे या नहीं होंगे इससे पिशली बार जब अर्विन केट्रिवाल वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये पेश होए थे तो उन्हें कहा था कि बजट सत्रुच चल रहा है विधान सभा में ऐसे में उनको पेशी से छूट दी जाए तो 16 मार्च की तारीक मुकरर हुई थी यानि कि आज की आज अर्विन केट्रिवाल कोर्ट में पेश होते हैं और जब वो पेश होते हैं उस वक्त राउजविन कोर्ट की सुरक्षा बढ़ाई गई थी पेश होते हैं एक मिनट बाद ही उनको जमानत मिल जाती है ये बहुत बड़ी राहत है ना सिर्फ अर्विन केट्रिवाल के लिए बलकी आमाद्मी पार्टी के लिए भी क्योंकि अर्विन केट्रिवाल लगतार ही कहते आए हैं कि साज़श के तहट उनको फसाया जा रहा है और उनको गिरफतार करके दिल्ली सरकार को गिराने की साज़श यहां पर रची जा रही है यही बात आमाद्मी पार्टी के तमाम नेता करते आए थे लेकिन आज आम चुनावों की तारिकों का एलान होना है दोपहर तीन बज़े के बाद तस्वीर साफ हो जाएगी इसके साथी कई राजों में विधान सभा चुनाव भी होने है उसका भी तारिकों का एलान होना है उससे पहले अर्विन केटरिवाल के लिए बहुत बड़ी राहत है अर्विन केटरिवाल हर बार ये कहते आए कि चुनाव नजदीक है ऐसे में उनको टार्गेट किया जा रहा है और उनके पास बताने के लिए कुछ भी नहीं है जब रोट में पूरा तयार किया गए था रणीती तयार की गए थी जो रिश्वत खोरी का मामला है उसमें उनको केटरिवाल से जवाब लेना है पूश्टार्श करनी है अब इस मामले को लेकर कि आप ये समझे कि कोर्ट से जब अर्विन किर्जिवाल के वकीलों ने कहा कि वो अब आज पेश हो गए हैं तो उनको जमानत मिल सकती है और कोर्ट ने उनको जमानत दे भी दी लेकिन जो दिल्ली का ये आपकारी घुटाला मामला है ये आम आदनी पार्टी की फास बन चुका है हमने देखा कि मनेश सोधिया पहले से ही जेल में है उसके बाद कैसे यहाँ पर अर्विन किर्जिवाल की मुश्किले बढ़ती हैं जब एडी उनको लगातार समंस देती है लेकिन वो समंस पर पेश नहीं होते हैं उनको हेडराबाद से दिल्ली लाए जाता है उनकी रिमांड कितने दिन की E.D. को के कविता की रिमांड मिलती है ये देखना होगा तो कल से लेकर के आज तक जो पूरी तस्वीर देखने को मिली है कि एक तरफ के कविता की गिरफतारी होती है उनके घर पर चाह पिमारी होती है और उनके घर से मुबाइल फोन बरामद होते है और ये भी आपकारी घोटाले मामले में ही होती है जो दिल्ली का आपकारी घोटाला मामला है इसमें ही कि एक अविता की गिरफतारी होती है लेकिन आज अर्विन के जिवाल के लिए शनिवार का दिन ब्राहत लेकर क्या है और ठीक पहले जब लोकसभा चुनावों की तारिकों का दोपहर में एलान होना है उससे पहले आम आदनी पार्टी ने रहत की सांस ली है कर दोपहर में एलान होना है